Hello everyone and welcome back to our channel InPraders. We hope you are doing well. तो आज की video top five AIIMS in India की नीट कट ऑफ दो हज़ार बाईस पर होने वाली है। तो वीडियो में टॉप फाइव AIIMS की कैटेगरी वाइज कट ऑफ देखेंगे और expected cut off NEET दो हज़ार तेईस के लिए कितने मार्क्स चाहिए होंगे वो भी देखेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखना और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और ऐसे ही college review, college cut off and college life की वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो वीडियो के टॉपिक पर आने से पहले हम आपको बता दें कि हमने other top college like M A M C, V M M C and K G M U and और भी कई टॉप मेडिकल कॉलेज की भी दो हज़ार बाईस की कट ऑफ कवर की है और ऑल AIIMS दो हज़ार बाईस की कट ऑफ के साथ साथ AIIMS कॉलेज रिव्यू भी चैनल पर अवेलेबल है, तो आप उन वीडियोस को भी चेकआउट कर सकते हो। तो अब बिना देर किए वीडियो के टॉपिक पर आते हैं। तो पांचवें नंबर पे है AIIMS Nagpur. AIIMS Nagpur NEET cut off दो हज़ार बाईस are general के लिए क्लोजिंग रैंक एक हज़ार तीन सौ अट्ठाईस रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे छह सौ चौहत्तर एंड एक्सपेक्टेड नीट दो हज़ार तेईस के लिए मार्क्स छह सौ पचहत्तर टू छह सौ अठहत्तर तक हो सकती है। जनरल पी डब्ल्यू डी के लिए closing rank दो लाख thirty two thousand three hundred fifty six रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे तीन सौ चौहत्तर एंड एक्सपेक्टेड नीट दो हज़ार तेईस के लिए safe score तीन सौ पचहत्तर टू तीन सौ अठहत्तर तक हो सकती है। ओ बी सी के लिए closing rank दो हज़ार तीन सौ छत्तीस रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे छह सौ चौंसठ एंड एक्सपेक्टेड नीट दो हज़ार तेईस के लिए safe score छह सौ छियासठ टू छह सौ अड़सठ तक हो सकती है। ओ बी सी पी डब्ल्यू डी के लिए closing rank three lakh sixty one thousand three hundred thirty one रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे दो सौ पचानवे एंड एक्सपेक्टेड नीट दो हज़ार तेईस के लिए safe score दो सौ छियानवे टू दो सौ अट्ठानवे तक हो सकती है। ई डब्ल्यू एस के लिए क्लोजिंग रैंक दो हज़ार पाँच सौ ग्यारह रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे छह सौ इकसठ एंड एक्सपेक्टेड नीट दो हज़ार तेईस के लिए safe score छह सौ बासठ टू छह सौ चौंसठ तक हो सकती है। E W S P W D के लिए closing rank three lakh thirty nine thousand one hundred sixty eight रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे तीन सौ दस एंड एक्सपेक्टेड नीट दो हज़ार तेईस के लिए safe score तीन सौ बारह टू तीन सौ चौदह तक हो सकती है। एस सी के लिए closing rank nineteen thousand four hundred thirteen रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे छह सौ दो एंड एक्सपेक्टेड नीट दो हज़ार तेईस के लिए safe score छह सौ पाँच टू छह सौ आठ तक हो सकती है।
S T के लिए closing rank forty thousand one hundred forty four रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे five hundred sixty four and expected NEET two thousand twenty three के लिए safe score five hundred sixty five to five hundred sixty eight तक हो सकती है। नेक्स्ट चौथे नंबर पे है AIIMS Bhubaneswar. तो AIIMS Bhubaneswar NEET cut off two thousand twenty two are general के लिए closing rank five hundred sixty four रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे six hundred eighty eight and expected NEET two thousand twenty three के लिए NEET marks six hundred ninety to six hundred ninety two तक हो सकती है। जनरल पी डब्ल्यू डी के लिए closing rank one lakh eighty three thousand four hundred eighty two रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे three hundred ninety six and expected two thousand twenty three के लिए NEET marks three hundred ninety eight to four hundred two तक हो सकती है। ओ बी सी के लिए closing rank one thousand four hundred thirteen रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे six hundred seventy two and expected NEET two thousand twenty three के लिए safe score six hundred seventy four to six hundred seventy six तक हो सकती है। ओ बी सी पी डब्ल्यू डी के लिए closing rank three lakh thirteen thousand eight hundred thirty four रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे three hundred five and expected NEET two thousand twenty three के लिए safe score three hundred six to three hundred eight तक हो सकती है। ई डब्ल्यू एस के लिए closing rank one thousand seven hundred forty one रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे six hundred sixty eight and expected NEET two thousand twenty three के लिए safe score six hundred seventy to six hundred seventy two तक हो सकती है। E W S P W D के लिए closing rank two lakh twenty eight thousand five hundred thirty four रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे three hundred sixty and expected NEET two thousand twenty three के लिए safe score three hundred sixty two to three hundred sixty four तक हो सकती है। एस सी के लिए closing rank seven thousand eight hundred twenty five रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे six hundred thirty five and expected two thousand twenty three के लिए NEET marks six hundred thirty six to six hundred thirty eight तक हो सकती है। एस सी पी डब्ल्यू डी के लिए closing rank three lakh sixty seven thousand three hundred sixty eight थी, जिस पर नीट मार्क्स थे two hundred seventy five and expected two thousand twenty three के लिए NEET marks two hundred seventy six to two hundred seventy eight तक हो सकती है। एस टी के लिए closing rank twenty five thousand four hundred ten रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे five hundred ninety one and expected two thousand twenty three के लिए NEET marks five hundred ninety two to five hundred ninety four तक हो सकती है। तो तीसरे नंबर पे है AIIMS Jodhpur. So AIIMS Jodhpur NEET cut off two thousand twenty two are general के लिए closing rank five hundred sixty nine रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे six hundred ninety two and expected two thousand twenty three के लिए safe score six hundred ninety four to six hundred ninety six तक हो सकती है। जनरल पी डब्ल्यू डी के लिए closing rank two lakh sixteen thousand five hundred six रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे three hundred thirty seven and expected two thousand twenty three के लिए safe score three hundred thirty eight to three hundred forty two तक हो सकती है।
O B C के लिए closing rank one thousand fifty one रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे six hundred seventy five and expected NEET two thousand twenty three के लिए safe score six hundred seventy six to six hundred eighty तक हो सकती है। O B C P W D के लिए closing rank two lakh sixty one thousand eight hundred eighty eight रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे two hundred fifty four and expected two thousand twenty three के लिए NEET marks two hundred fifty six to two hundred fifty eight तक हो सकती है। ई डब्ल्यू एस के लिए closing rank one thousand one hundred forty रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे six hundred seventy five and expected two thousand twenty three के लिए NEET marks six hundred seventy five to six hundred seventy eight तक हो सकती है। E W S P D W D के लिए closing rank four lakh seven thousand four hundred thirty four रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे two hundred fifty five and expected two thousand twenty three के लिए NEET marks two hundred fifty six to two hundred fifty eight तक हो सकती है। एस सी के लिए closing rank seven thousand seven hundred nineteen रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे six hundred thirty six and expected two thousand twenty three के लिए NEET marks six hundred thirty eight to six hundred forty तक हो सकती है। एस सी पी डब्ल्यू डी के लिए closing rank two lakh thirty three thousand four hundred eighty two रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे three hundred fifty six and expected two thousand twenty three के लिए NEET marks three hundred fifty eight to three hundred sixty one तक हो सकती है। एस टी के लिए closing rank fourteen thousand seven hundred sixty five रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे six hundred fifteen and expected two thousand twenty three के लिए NEET marks six hundred sixteen to six hundred eighteen तक हो सकती है। दूसरे नंबर पे है AIIMS Bhopal. So AIIMS Bhopal NEET cut off two thousand twenty two are general के लिए closing rank five hundred seventy six रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे six hundred eighty seven and expected two thousand twenty three के लिए safe score six hundred eighty eight to six hundred ninety two तक हो सकती है। जनरल पी डब्ल्यू डी के लिए closing rank forty five thousand four hundred twenty four थी, जिस पर नीट मार्क्स थे five hundred fifty five and expected two thousand twenty three के लिए NEET marks five hundred fifty seven to five hundred sixty तक हो सकती है। ओ बी सी के लिए closing rank one thousand three hundred sixteen थी, जिस पर नीट मार्क्स थे six hundred seventy four and expected two thousand twenty three के लिए NEET marks six hundred seventy six to six hundred eighty तक हो सकती है। ओ बी सी पी डब्ल्यू डी के लिए closing rank two lakh sixty five thousand three hundred seventy five थी, जिस पर नीट मार्क्स थे three hundred thirty four and expected two thousand twenty three के लिए NEET marks three hundred thirty six to three hundred thirty eight तक हो सकती है।
E W S के लिए closing rank one thousand three hundred four थी, जिस पर नीट मार्क्स थे six hundred seventy four and expected two thousand twenty three के लिए safe score six hundred seventy five to six hundred seventy eight तक हो सकती है। एस सी के लिए closing rank eight thousand six hundred four थी, जिस पर नीट मार्क्स थे six hundred thirty two and expected two thousand twenty three के लिए NEET marks six hundred thirty four to six hundred thirty six तक हो सकती है। एस टी के लिए closing rank nineteen thousand four hundred sixty eight थी, जिस पर नीट मार्क्स थे six hundred three and expected two thousand twenty three के लिए NEET marks six hundred five to six hundred eight तक हो सकती है। Last one and the first one is AIIMS Delhi. So AIIMS Delhi NEET cut off two thousand twenty two are general के लिए क्लोजिंग रैंक फिफ्टी फाइव रही थी, जिस पर नीट मार्क्स थे seven hundred one and expected two thousand twenty three के लिए NEET marks seven hundred two to seven hundred four तक हो सकती है। जनरल पी डब्ल्यू डी के लिए closing rank eighteen thousand one hundred eighty थी, जिस पर नीट मार्क्स थे three hundred twenty nine and expected two thousand twenty three के लिए safe score three hundred thirty two to three hundred thirty four तक हो सकती है। ओ बी सी के लिए closing rank two hundred forty two थी, जिस पर नीट मार्क्स थे six hundred ninety and expected two thousand twenty three के लिए NEET marks six hundred ninety four to six hundred ninety eight तक हो सकती है। ओ बी सी पी डब्ल्यू डी के लिए closing rank fifty thousand three hundred ninety two थी, जिस पर नीट मार्क्स थे five hundred forty eight and expected two thousand twenty three के लिए NEET marks five hundred fifty to five hundred fifty two तक हो सकती है। ई डब्ल्यू एस के लिए closing rank one hundred ninety five थी, जिसमें नीट मार्क्स थे six hundred ninety six and expected two thousand twenty three के लिए NEET marks six hundred ninety six to six hundred ninety eight तक हो सकती है। E W S P W D के लिए closing rank seventy six thousand three hundred forty three थी, जिस पर नीट मार्क्स थे five hundred ten and expected two thousand twenty three के लिए NEET marks five hundred twelve to five hundred fourteen तक हो सकती है। एस सी के लिए closing rank nine hundred sixty five थी, जिस पर नीट मार्क्स थे six hundred seventy seven and expected two thousand twenty three के लिए NEET marks six hundred seventy eight to six hundred eighty two तक हो सकती है। एस सी के एस सी पी डब्ल्यू डी के लिए closing rank one lakh forty three thousand forty one थी, जिस पर नीट मार्क्स थे four hundred thirty three and expected two thousand twenty three के लिए NEET marks four hundred thirty four to four hundred thirty six तक हो सकती है। एस टी के लिए closing rank three thousand eighty seven थी, जिस पर नीट मार्क्स थे six hundred fifty seven and expected two thousand twenty three के लिए NEET marks six hundred fifty eight to six hundred sixty two तक हो सकती है।
तो ये थी top five AIIMS की category wise cut off. Hope so आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट अब हम आपसे मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए good bye, take care and thank you so much for watching and don't forget to like and share this video with your friend.